Byju's K C A T twenty dream eleven team, dream eleven team of today match, sap vs pea dream11 team. तो दोस्तों kca t20 pink challenge का एक और मुकाबला sap vs pea के बीच खेला जाएगा। और यहाँ की पिच के बारे में बात करें तो लगभग दोस्तों पूरी तरह से एक न्यूट्रल विकेट है, लेकिन दोस्तों जो एक्स्ट्रा सपोर्ट है वो यहाँ पर गेंदबाजों को मिल रहा है। तो सबसे पहले बात करते हैं पीईए के बारे में। अब तक दोस्तों टोटल इन्होंने छः मुकाबले खेले हैं, उसमें से तीन मुकाबले विन किए हैं और तीन मुकाबले दोस्तों ये हार कर आए हैं। टीम की ओर से जोसेफ जिसना लगातार टीम के लिए ओपन कर रही है। एक मैच में उन्नीस बनाए थे, बाकी के तीन मैच में दस का आंकड़ा नहीं छू पाई। अवास्ती बाबू है दोस्तों, प्रदर्शन देखोगे पच्चीस, ग्यारह, पंद्रह, पंद्रह, छः, आठ, यानी थोड़ा सा अपनी पारी को बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पा रही है। सैनल अथीरा है दोस्तों, एक मैच में आठ बनाए, फिर चौबीस, लास्ट मैच में दोस्तों तीन रन बनाए। वैसे ये नंबर सात और आठ पर खेलती है, लेकिन लास्ट मैच में इनको थोड़ा सा प्रमोट किया था, लेकिन कुछ खास नहीं कर पाई। लेकिन दोस्तों लास्ट मैच में टीम ने इनसे दो ओवर बॉलिंग भी करवाई थी, वहां पर इन्होंने सत्रह रन खर्च किए, कोई विकेट नहीं मिला। जय कीर्ति दोस्तों बैटिंग में नंबर चार और पाँच पे खेलेगी, एक मैच में बयालीस, एक मैच में ग्यारह बनाए, बाकी बैटिंग बिल्कुल फ्लॉप रही है। बॉलिंग का जहां तक सवाल है, शुरू के चार मैचेस में छह विकेट निकाले थे, लेकिन लास्ट के दो मैचेस में कोई विकेट नहीं मिला। अखिला पोनुकुतन है दोस्तों, सत्रह बाईस इनका टॉप स्कोर है, बाकी दो मैचेस में फ्लॉप हुई हैं। गणेश दिव्या हैं, तेरह, उनतीस, तेईस, पंद्रह और लास्ट के दो मैच में एक और चार बनाया। इनके बाद अनिल कुमार अनुश्री है, बैटिंग के तौर पर देखा जाए दोस्तों कोई खासा इनका योगदान नहीं रहा, लेकिन बॉलिंग में अच्छा प्रदर्शन कर रही है। पहले मैच में तीन विकेट निकाले और लास्ट के चार मैचेस के अंदर पाँच विकेट, अब तक टोटल आठ विकेट निकाल चुकी हैं। एल निथ्या है दोस्तों, एवरेज परफॉर्म रहा है, कभी विकेट मिले हैं कभी नहीं मिले। तीन मैचेस के अंदर आप देखोगे तो पांच विकेट निकाले हैं, बाकी के जो तीन मैचेस हैं वहां पर कोई भी विकेट नहीं मिला। इनके बाद गोफिका है दोस्तों, बैटिंग है वो मिडल ऑर्डर या लो ऑर्डर में आती है, एक मैच में तेरह, एक मैच में इक्कीस बनाए। सीबू एलिना बैटिंग ज़्यादा नहीं मिलती, लेकिन बॉलिंग में ये आपको तीन से चार ओवर डालकर देने वाली है। प्रदर्शन हालांकि देखोगे इतना अच्छा नहीं रहा है, दो मैचेस में तीन विकेट हैं, बाकी के जो चार मैचेस है वहाँ पर कोई विकेट एलिना को नहीं मिला। इनके बाद आर अंजू आपको नजर आने वाली है, जो कि कभी दो तो कभी चार ओवर डाल देती है। एक मैच में एक विकेट मिला था, बाकी के तीन मैचेस में आर अंजू को कोई विकेट नहीं मिला। बेंच के प्ले को लेकर अगर कोई भी चांसेस वगैरह होंगे तो उसकी अपडेट मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में, और टेलीग्राम ज्वाइन करने का जो लिंक है दोस्तों वो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो सबसे पहले sap के बारे में बात करें, उससे पहले दोस्तों अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो भाई की मेहनत और मोटिवेशन के लिए एक लाइक ज़रूर कर दें, और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबा लें। तो sap की जो टीम है दोस्तों उसने टोटल अभी तक छः मुकाबले खेले हैं, उसमें से इन्होंने भी तीन मुकाबले हैं वो विन किए हैं और तीन मुकाबले हैं वो ये हार कर आए हैं। टीम की ओर से दोस्तों बैटिंग ऑर्डर में चेंज होता रहता है। अनाया प्रदीप है जो कि एक मैच में ओपन किया था, लास्ट मैच में तैंतीस बनाए थे, उससे पहले नंबर और तीन, नंबर तीन और चार पर खेली थी, वहाँ पर चौदह और छः बनाए और कुछ ऐसे मैचेस भी हैं जहाँ पर इनकी बैटिंग नहीं भी आई। बैटिंग के अलावा सिर्फ एक पार्ट टाइम गेंदबाज है, ज़्यादा उम्मीदें बॉलिंग में नहीं लगा सकते हैं। डी देवन लगातार टीम के लिए काफ़ी अच्छे रन बना रही है, चौंसठ नाबाद, तीस नाबाद, लास्ट के दो मैचेस में चौंसठ और पचास किए। कभी कभार बॉलिंग भी कर लेती है लेकिन इतनी अच्छा अभी तक बॉलिंग में योगदान नहीं रहा। सजीवन सजना वन डाउन और टू डाउन खेल रही है, ज़बरदस्त फॉर्म में है दोस्तों। हर मैच में देखोगे नाबाद रही है अभी तक, चौदह नाबाद, तियालीस नाबाद, पचास, उनचास, इकतीस और बॉलिंग में देखोगे दोस्तों तो पाँच मैचेस के अंदर अब तक सात विकेट निकाल चुकी है। गिरीश दिव्या है ओपन या फिर वन डाउन, कई बार दोस्तों नंबर चार पर भी आती हैं। परफॉर्म देखोगे छब्बीस और पंद्रह और सोलह, तीन पारियां अच्छी रही हैं, बाकी की दो से तीन पारियां इतनी खास नहीं रही। बैटिंग के अलावा दोस्तों गिरीश दिव्या हैं, वो कई बार चार ओवर कंप्लीट डाल जाती है तो कई बार बॉलिंग नहीं भी करती है। अब तक खेले गए दोस्तों चार मैचेस के अंदर बॉलिंग की है, दो विकेट निकाले हैं। सुनील अंशु कोई खास अभी तक योगदान नहीं रहा। इनके बाद यहाँ से रेंजूसा है, बैटिंग में सोलह और आठ इनका बल्लेबाजी है, बॉलिंग में दो से तीन ओवर डाले हैं ज़रूर हैं लेकिन अभी तक कोई विकेट नहीं मिला है। मनसवी दोस्तों कोई खासा योगदान नहीं रहा। टीपी अजनया आपको चार ओवर डालकर देने वाली है और खेले गए छः मैचेस में अब तक ये छः विकेट निकाल चुकी है। सुकुमार सूर्या दोस्तों एवरेज परफॉर्म है, दो मैचेस के अंदर दो विकेट हैं, बाकी के शुरू के दो मैच में भी कोई विकेट नहीं, लास्ट के दो मैच में भी कोई विकेट नहीं मिला। नंदना के बारे में अगर बात करें दोस्तों तो पहले मैच में दो विकेट निकाले थे लेकिन लास्ट के चार मैचेस के अंदर कोई विकेट नंदना को नहीं मिला। लक्ष्मी दोस्तों टीम का हिस्सा ज़रूर रही है लेकिन टीम ने कोई भी परफॉर्म करने का मौका है वो नहीं दिया है। बेंच के प्लेयर को लेकर अगर कोई चेंजेस वगैरह अगर ये करेंगे तो अपडेट आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल में, तो टेलीग्राम ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अभी डेमो टीम के बारे में बात कर लेते हैं तो विकेट कीपिंग में दोस्तों डी देवन आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है। इनके अलावा ए बाबू को भी दोस्तों लोग 75% ट्राई कर रहे हैं, लेकिन ए बाबू दोस्तों थोड़ा सा अपने पारी को बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पा रही है, तो मैं थोड़ा सा अभी एक बैटिंग को दोस्तों कमज़ोर मानते हुए एक एक्स्ट्रा गेंदबाज के साथ में जा रहा हूँ। बाकी हो सकता है टॉस के बाद हम इनको भी लेकर सेव होकर चल सकते हैं। बाकी नीचे के ऑप्शन में देखोगे दोस्तों कोई भी अच्छा ऑप्शन नहीं रहने वाला है, शायद मौका भी नहीं मिलेगा। बैटिंग के तौर पर दोस्तों जे जिसना है जिसकी ग्रैंड लीग में मौका दे सकते हैं, स्मॉल लीग में कोई बेटर ऑप्शन नहीं रहेगा। पी एस नया दोस्तों जी दिव्या दोनों के दोनों बिल्कुल बेस्ट ऑप्शन है। और यहाँ से दोस्तों आपके पास एक ऑप्शन आएगा पोनू कुतन का, जो कि कई बार ठीक रन बना जाती है, कई बार बैटिंग नहीं भी चलती। तो दोस्तों मैं इनकी जगह पे ए प्रदीप को मौका दे रहा हूँ। लास्ट मैच में टीम ने इनको प्रमोट करके ऊपर बैटिंग करने के लिए उतारा था, तो हो सकता है एक बार फिर से टॉप ऑर्डर में खेलती नजर आ जाए। प्लेयर दोस्तों अच्छी हैं, अगर मौका मिलेगा टॉप ऑर्डर में तो रन लगा सकती हैं। बाकी दोस्तों ए लक्ष्मी को मौका मिलना काफ़ी कम चांस रहेंगे। बैटिंग के बाद ऑलराउंडर सेक्शन में संजना है, यहाँ से दोस्तों एस सूर्या हैं और नीचे के ऑप्शन में दोस्तों अनुश्री हैं। ये तीन तो दोस्तों बिल्कुल सेफ ऑप्शन है। चौथे देखोगे दोस्तों मैंने आर अंजू को ट्राई किया है, क्योंकि आर अंजू ने सिर्फ एक मैच में विकेट निकाले थे, इसलिए लोग इनको ट्राई नहीं कर रहे। लेकिन दोस्तों कई बार दो तो कई बार चार और कंप्लीट बॉलिंग डाल रही है। तो मैं दोस्तों बैट्समैन से ज़्यादा गेंदबाज के ऊपर भरोसा रखने वाला हूं। तो आप चाहें तो दोस्तों आर अंजू के साथ जा सकते हैं, आप चाहें तो दोस्तों यहाँ से ए बाबू को ट्राई कर सकते हैं। ये दोस्तों डिसीजन आपका रहने वाला है। बाकी को दोस्तों कोई भी ऑप्शन कुछ खास नहीं है। बॉलिंग में देखोगे जे कीर्ति है दोस्तों, एन नंदना भी दोस्तों प्लेयर में कोई कमी नहीं है, हालांकि फॉर्म थोड़ा सा साथ नहीं दे रही है। तो ग्रैंड लीग में नंदना को आप ज़रूर ट्राई करके चलना, अच्छे विकेट निकाल के दे सकती है। रेंजुसा का कोई खास अभी तक योगदान नहीं रहा। एल नित्या और दोस्तों डी दिव्या दोनों की दोनों लगातार काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है, बेस्ट ऑप्शन है। एम एलिना को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में मौका दे सकते हैं, ग्रैंड लीग में आपके लिए एक डिफेंशियल पिक रहेगी, बाकी कोई भी दोस्तों ऑप्शन नहीं रहेगा। ये है दोस्तों हमारी अभी के लिए दोस्तों ग्यारह प्लेयर्स की टीम। बाकी दोस्तों ये जो टीम है पूरी तरह से दोस्तों फाइनल टीम नहीं रहती है, ये सिर्फ एक डेमो टीम है। फाइनल टीम है दोस्तों वो पूरी तरह से टॉस के ऊपर डिपेंड रहेगी और टॉस के बाद दोस्तों जो भी चेंजेस होंगे, जो भी अपडेट होगी, वो सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में। तो टेलीग्राम को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, टेलीग्राम का लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करें कैप्टन की, तो कैप्टन तो दोस्तों एस संजना आपके लिए बिल्कुल सेफ और बेस्ट ऑप्शन रहेगा। वाइस कैप्टन में देखा जाए दोस्तों तो वाइस कैप्टन में आप यहां से डी देवन के साथ जा सकते हैं, बैटिंग के साथ काफ़ी कमाल का परफॉर्म कर रही हैं। इनके अलावा दोस्तों जे कीर्ति के साथ जा सकते हैं, बैटिंग और बॉलिंग दोनों करके देने वाली हैं। और तीसरा के ऑप्शन यहाँ पे रहेगा वाइस कैप्टन अनुश्री का, जो कि दोस्तों सिर्फ बॉलिंग के दम पर आपको पॉइंट दिलवा सकती है, बैटिंग से बिल्कुल उम्मीदें नहीं रहेगी। तो मैं दोस्तों दो ही ऑप्शन आपको प्रेफर करूँगा, एक तो जे कीर्ति का और दूसरा दोस्तों डी देवन का, जिनके साथ आप स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अगर मैं दोस्तों यहाँ से ग्रैंड लीग की कैप्टन की बात करूं तो जी दिव्या आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन ग्रैंड लीग में रहने वाला है, जिनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। और इनके बाद दोस्तों एल निथ्या को भी आप ग्रैंड लीग में रिस्क के तौर पर कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। बाकी स्मॉल लीग की टीम हो या ग्रैंड लीग की टीम हो, अपडेटेड टीम आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी, तो टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लेना दोस्तों, लिंक मैंने वीडियो के नीचे मेंशन कर दिया। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you friends, all the best.